प्रिवस लेक्चर में डिसकस कर चुके हैं और कुछ और बेसिक ट्रम्स या कंसेप्ट जो एक्सराइज में हमारे काम आएगी उनको हम और इस लेक्चर में डिसकस करेंगे और इसमें सबसे पहले हम बात करते हैं एग्ट के बारे में सबसे पहले हम बात करेंगे गीट एंगल तो स्टुडेंट जो've ॥े यह जूरु से 90 के बीच में लाई करता है ध्यानकना स्टूर को हम या उस एंगल को क्या कहते हैं acute angle कहते हैं यानि 90 degree से जो smaller angle होता है उसको हम क्या कहते हैं acute angle कहते हैं इसके बाद हम बात करते हैं student right angle तो जब angle student 90 degree का हो जाता है कोई भी angle 90 degree का हो जाता है तो उसको हम बोलते हैं right angle 90 से small है यानि smaller than 90 then angle is called acute angle 0 और 90 के बीच में भी आप कह सकते हो 0 और 90 के बीच में अगर किसी एंगल की value है तो कैसा एंगल के बोला जाता है वो acute एंगल और यदि एंगल student 90 degree का है तो जो एंगल है उसको हम क्या बोलेंगे right एंगल बोलेंगे तो इसके बाद हम बात करें student obtuse angle यदि एंगल जो है हमारा greater है student greater than 90 90 तो उसको हम क्या बोलेंगे student यहां पर obtuse angle बोलेंगे लेकिन यहां student जो हम mostly times गलती करते हैं ज्यादा तरह हम जो गलती करते हैं कि 90 से greater होते ही कोई भी angle हमें दिखाई देता है हम उसको obtuse angle बोल देते हैं लेकिन ऐसा नहीं होता है student angle greater than 90 but smaller than 180 यानि ऐसा angle student आप इसको इस तरीके से कह सकते हो ऐसा angle जिसकी value 90 और 180 के बीच में लाई कर रही है यानि 90 से तो बड़ा है या 90 से तो greater है और 180 से क्या है smaller है यानि 180 और 90 के बीच में एंगल है तो उसको हम क्या बोलते हैं obtuse angle बोलते हैं जैसे कि student मैंने यहां लिख दिया 179 एक मैंने एंगल यह लिख दिया है और एक मैंने एंगल यह लिख दिया है तो अगर हम से पूछा जाए कि दोनों में obtuse angle कौन सा है तो अगर हम सिरफ इस definition पे जाते हैं कि angle greater than 90 कि दोनों angle जो आप देख रहे हैं यहां पर 90 से greater है तो obtuse angle होंगे लेकिन क्योंकि student हमने एक condition और जोड़ दी है यहां पर but smaller than 180 तो यह angle जो है student 180 से smaller नहीं है तो यह obtuse angle नहीं है obtuse angle student क्या है 179 179 degree का जो angle हमारे पास वो क्या आजाता है obtuse angle आजाता है यहां पर तो ऐसा angle जो 90 और 180 के बीच में लाई करेगा उसको हम क्या बोलेंगे obtuse angle बोलेंगे इसके बाद हम बात करते हैं student यहां पर straight angle अगर angle student हमारा 180 का हो जाता है यानि complete 180 degree का angle बन जाता है यानि जो हमारे पास बात कर रहे थे हमकी कोई भी angle होता है दो रे से मिलता है दो रे से बनता है और उनका जो end point होता है अगर student ये रे जो है student turn करके इस तरीके से ऐसे आ जाती है तो ये angle जो होता है इसको हम बोल लेते हैं कि 180 degree का angle हो गया तो एक straight line बन जाती है 180 degree पे तो ये दोनों रो मिलके student एक क्या बना देती है लाइन बना देती है और यहां कौन सी लाइन की बात कर रहे है हम straight line की बात कर रहे है हम बिल्कुल सीधी line की बात कर रहे है तो जब angle 180 degree का हो जाता है तो उसको हम क्या बोलते है straight angle कहते हैं उसको उसके बाद आता है स्टुडेंट Reflex एंगल क्या होता है तो एंगल यदी स्टुडेंट 180 से greater क्योंकि 180 डिगरी का हो जाता है तो उसको हम क्या कहते हैं straight एंगल बोलते हैं उसको और Reflex एंगल की बात करें तो एंगल यदी 180 और 360 के बीच में लाई करता है तो उसको हम क्या कहते हैं स्टुडेंट reflex एंगल बोलते हैं जैसे कि आप यह एंगल देख रहे हैं स्टुडेंट 180 डिगरी का जो एंगल है वो 180 से तो greater है और 360 से smaller है यानि इनके बीच में लाई करता है तो यह एंगल जो है स्टुडेंट कैसा एंगल है यह reflex एंगल है तो ऐस एंगल जिसकी value 180 यानि 180 से ज्यादा हो और 360 यानि 360 से कम हो उस एंगल को हम क्या बोलते हैं reflex एंगल बोलते हैं इसके बाद हम बात करते हैं complementary angles इसका मतलब क्या स्टुडेंट कंपली मेंटरी एक अकेला एंगल नहीं होता है complimentary एंगल में दो एंगल हम सामिल करते हैं तो ऐसे एंगल स्टुडेंट जिनका सम ऐसे टू एंगल जिनका सम जो है वो 180 हो जाता है टू एंगल टू एंगल वूज सम इस sorry complimentary एंगल की बात कर रहे हैं उनका सम कितना होना चीए 90 डिग्री होना चीए तो अगर स्टुडेंट दो कोई भी एंगल है हमारे पास उनका सम स्टुडेंट 90 डिग्री का है तो उन एंगल को हम क्या बोलते हैं complimentary एंगल बोलते हैं जैसे कि स्टुडेंट हम बात करते हैं यहाँ पर दो एंगल जैसे एक एंगल मैंने लिख लिया वन डिगरी का और दूसरा मैंने लिख दिया स्टुटेंट एटी नाइन डिगरी का तो अगर हम इन दोनों का सम करते हैं वन डिगरी में 89 degree को add करते हैं तो हमारे पास result आता है 90 degree तो ये दोनों जो angle ये जो angle है वो कैसे angle कलाएंगे complimentary angle कलाएंगे इसके बाद हम बात करते हैं supplementary angle complimentary में जो angle का sum है student वो कितना हुआ 90 supplementary में angle का जो sum है बात कर रहे है true angle की तो supplementary में जो angle का sum है student वो कितना होना चीए 180 degree होना चीए यानि अगर two angles whose sum is 180 degree then angles are called supplementary angle यानि आप कह सकते हैं 80 और 100 degree जो दो angle आप यहां देख रहे हैं इन दोनों का sum जो है student वो कितना अएगा 80 degree प्लस 100 is equal to 180 दुए यह दोनों आंगल student यहां पे कैसे इंगल है supplementary angle है यहां पे और sum यादी student कितना हो जाता है 90 degree हो जाता है तो उसको हम complimentary और दो आंगल का sum student यादी 180 degree या 180 degree हो जाता है तो उसको हम क्या बोलते हैं supplementary angle बोलते हैं इसके बाद हमारे पास जो point no.8 है adjacent angle तो adjacent angle क्या होता है student जब भी कोई भी angle दो angle की बात कर रहे हैं यहां पर student ऐसे एक angle हो गया और एक ये angle हो जाता है और एक रहे इनके बीच से चली जाती है तो student ये जो दो angle आपको दिखाई दे रहे हैं ये दोनों angle student ये वाला और ये वाला कैसे angle कलाएंगे adjacent angle कलाएंगे यहां पर student ये जो vertex है ये क्या रहेगा common रहेगा adjacent angle के अंदर student vertex जो होता है वो common होता है एक vertex आपको confirm है common مिलेगा दूसरा एक ray भी आपको common मिलेगी जैसे ये जो ray आप दिखाई देड स्टुरेंग आपको ये इस angle के अंदर भी include है तो एक ray स्टुरेंट यहाँ पर क्या होगी common होगी एक vertex common होना चीए एक ray क्या होने चीए common होने चीए तो एक ray common होगी और एक vertex common होगा उसको drop करके बाकी आपके पास दो रो और बचेंगी जैसे यह second row हो गई यह third row हो गई तो यह दोनों row है student common row के different side होनी चीए यह नहीं कि same side है जैसे कि मालने जैसे student अगर आप इसको ऐसे consider कर रहे हैं आप इसको common ray ले रहे हैं तो यह common ray नहीं है यहाँ पर क्योंकि आप देखिए एक तो इस angle को बनाने के लिए यह ray include नहीं हुई है यह ray जो आपको दिखाई दे रही है यह common हो सकती है लेकिन अगर आप इसको common ले रहे है तो एक तो यह दोनों ray जो है बाकी जो बच गई वो same side आ गई है जबकि मैंने आपको क्या बताया जो other ray है वो क्या होनी चीए different side पे होनी चीए are on different side of common ray तो यह तीन चीजे student adjacent angle में हमें ध्यान लखनी है सबसे पहले हम बात करते हैं कि vertex common होना चीए एक vertex common होना चीए एक ray common होनी चीए और जो दो different side आपके पास बच जाती है common ray को छोड़के वो क्या होनी चीए different side होनी चीए एक जैसे कि इस side है तो दूसरी इसके बिल्कुल opposite side होनी चीए तो हम कहते हैं कि दोनों एंगल के student adjacent angle है जैसे कि student किसी भी आप quadilateral के अंदर इस तरीके से angle ले रहे हैं आप और इस diagonal को आप मिला देते हैं तो यह वाला जो angle student इस angle के क्या है adjacent angle है क्योंकि इन दोनों angle में student यह vertex common हो जाता है और यह जो ray आप देख रहे हैं यहां पर यह जो ray है student यहां पर यह common ray हो जाती है और बाकी जो दो आर्म्स इसकी बचती है एंगल्स की टोटल तीन आरंस है यह वन टू एंड थ्री अधर टू आर्म्स जो वो डिफ्रेंट साइड हो जाती है एक उस साइड हो गई और एक इधर हो गई तो यह दोनों angle student कैसे angle कलाते हैं इसके बाद हम बात करते हैं लीनियर पेयर एंगल्स और लीनियर पेयर एक्जियोम्स जब किसी एक स्टेट लाइन के उपर student हम दो एंगल बना देते हैं यह जैसे एक स्टेट लाइन हो जाती है student और इसके उपर मैंने यह एक रे जो है student यहां पर मैंजन कर दिए तो इसके उपर student दो एडजेसेंट एंगल बन जाते हैं एक यह और एक यह वाला angle तो आपको clear दिखाई दे रहा होगा student अगर हम इसको point consider करते हैं तो एक ray यह हो जाती है एक ray यह हो जाती है तो इन दोनों का सम यदि student 180 हो जाता है इस एंगल का और इस एंगल का तो उसको हम क्या बोलते है linear pair बोलते है linear pair axioms बोलते हैं इसको इसके अंदर student हमने दो result सामिल किये है सबसे पहले तो हम बात करेंगे कि अगर एक straight line के उपर दो angle बने हुए है 1 और 2 तो इनका जो sum है student वो कितना होना चीए 180 होना चीए 180 degree ही रहेगा हमेशा तो इस result को इस rule को हम क्या बोलते है linear pair axioms बोलते हैं और दूसरा student result क्या आता है म adjacent angle है जैसे कि यह दोनों adjacent angle है इनका sum 180 degree हो जाता है तो line क्या हो जाती है state line हो जाती है यानि student आपको confirm नहीं है कि यह जो line नहीं state है या नहीं है लेकिन आपको यह पता है कि यह वाला जो angle है और यह वाला जो angle है इन दोनों का sum जो है student अगर 180 है तो यह क्या बन जाती है एक straight line बन जाती है और दूसरा जो इसका मैंने कनवर्स बताया स्ट्टेट लाइन के उपर अगर दो एंगल बने हुए यह तो इन दोनों का सम 180 होगा और यदि स्ट्टेट हम कनवर्स करें यानि उल्टा करें सम 180 है तो यह क्या बन जाएगी एक स्टेट लाइन बन जाएगी और आल बोलते हैं linear pair axioms बोलते हैं तो इस तरीके से स्ट्टेट यह हमने कुछ जो basic terms है वो यहां इस lecture में discuss की